तो आज हम देखेंगे नेफ्थोलिन बॉल्स का कमाल। ये आपके घर को क्लीन करने के साथ साथ जम्स फ्री करने के साथ साथ घर को महकाएँगे भी। हेलो जी, राधे राधे, स्वागत करती हूँ आप सबका अपने यूट्यूब चैनल में। उम्मीद करती हूँ सब अच्छे होंगे। तो बहुत ही यूजफुल वीडियो, पूरा देखना अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना और हाँ कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। तो मेरी फर्स्ट टिप है, अक्सर हम किचन में काम करते हैं, खाना बनाएं, कुछ भी करें तो हमारा हाथ टच हो ही जाता है भगोनी से, कढ़ाई से, या जल जाते हैं किसी भी परिस्थिति से। तो देखा होगा भयानक जलन होती है जले हुए में ना, और उसका मतलब बहुत ज़्यादा परेशानी जलन होती है और जलने के बाद फिर उसका फफोला बनता है, उसके बाद फूटने मतलब हफ्ते दस दिन तक बहुत ही परेशानी हो जाती है। तो जैसे ही जले ना, एक छोटा सा काम करना, आपको लेनी कोलगेट पेस्ट है, जो कोलगेट ही लेना, कोई और नहीं चलेगा। इसके कोलगेट इस तरीके से लगा देनी है। इस पर एक छोटा सा काम और करना, थोड़ा सा नमक डाल देना जो हम खाने में डालते हैं, ऊपर से बुरक देना, तो जितनी भी जलन है एकदम से तुरंत की तुरंत शांत हो जाए। काफ़ी पुराना हैक है, लेकिन बहुत से लोग नहीं जानते होंगे, उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा इमरजेंसी में। तो कोलगेट लगा करके नमक डाल देना, तो इससे जलन तुरंत तुरंत साथ के साथ बंद हो जाएगी, ना फफोला पड़ेगा और ना ही छाला होगा और ना ही कोई और परेशानी होगी। नेक्स्ट है कि मेरा गैस को है, क्या करते हैं हम लोग, सबकी आदत होती है, कढ़ाई जैसे ही धुली उस साथ के साथ हम गैस पर चढ़ा देते हैं। तो गैस को पहले कढ़ाई गर्म करेगा, पानी जलेगा, उसके बाद ही हम तेल घी डाल करके अपनी दाल सब्जी बना सकते हैं, तड़का लगा सकते हैं। तो इससे होती है हमारी फालतू की गैस वेस्ट। तो छोटी-छोटी चीज़ें करके भी ना हम काफ़ी बचत कर सकते हैं। तो जब भी करें तो कढ़ाई चढ़ाएँ तो इस तरीके से कपड़े से उसे पोंछ दें, आसानी से काम हो जाएगा। नेक्स्ट आइडिया, कई बार हमारे बर्तन फंस जाते हैं कटोरियों, गिलासों, इस तरीके से उन्हें निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो सरसों का तेल लेना है, कोई दूसरा तेल भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से जॉइंट में आपको डाल देना दोनों बर्तनों के बीच में, फिर हल्के हल्के आपको घुमाएंगे ना तो जो नीचे तक ऑयल पहुंचते ही तुरंत के तुरंत साथ के साथ आपके बर्तन है ना जो बिल्कुल फिक्स हो रहे थे, फंस रहे थे, वो साथ के साथ फटाक से निकल आएंगे। I hope आपको ये आइडिया अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो मेरी वीडियो तो कमेंट में ज़रूर बताना कि कहाँ से देख रहे हो मेरा वीडियो। नेक्स्ट आइडिया है मेरा इसी तरीके के बॉक्स को लेके, अक्सर घर में पड़े ही रहते हैं जो चश्मे के बॉक्स होते हैं, तो इस इनको आप छोटू मोटू सा पॉकेट बना सकते हैं। हमारी जो एक्सपेंसिव घड़ी होती है, कहीं जाना है हमें तो उसमें रख सकते हैं अपने पर्स में रख करके, जिससे घड़ी भी सेफ रहेगी और आपका जो पर्स है वो भी ऑर्गेनाइज रहेगा। बैग में डाल कर ले जा सकते हैं, घर में भी इस तरीके से रख सकते हैं। नेक्स्ट आइडिया मेरा, आलू हम मैश करते हैं तो कई बार नहीं होता है हर किसी के पास आलू मैशर, तो आपको बिल्कुल परफेक्ट तरीके से आलू मैश करना है। जैसे कचौड़ी बनानी हो, पराठे बनाने हो, जो लम्स रह जाते हैं, गुठलियाँ रह जाती हैं, उनसे वो टेस्ट नहीं आ जाता, बहुत ही ख़राब टेस्ट आता है जो गुठली रह जाती हैं। तो उनको एकदम से लम्स फ्री बनाने के लिए आप आलू मैशर नहीं है तो इस तरीके से फॉक का इस्तेमाल कर सकते हैं। फॉक से इस तरीके से घुमाते हुए आलूओं को फोड़ेंगे ना, थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन बिल्कुल परफेक्ट तरीके से आलू हैं वो बिल्कुल तैयार हो जाएंगे, एक भी लम्स गुठली नहीं रहेगी। नेक्स्ट है कि मेरा सिलेंडर को लेके अक्सर बहुत से लोग रेंट पे रहते हैं, किराए के घर में रहते हैं, तो एक ही कमरा होता है, मान लो किचन भी नहीं मिल पाती है या नहीं हो पाती है, तो क्या तो सिलेंडर है हमारा खाना बनाने का चूल्हा भी वहीं रखना पड़ता है, तो सिलेंडर किसी भी वजह से वहाँ रखते हैं ना कमरे में या घर में, तो बड़ा ही ख़राब लगता है देखने में, कोई आए तो भी अच्छा भी नहीं लगता। तो आज हम इसे डेकोरेट करेंगे तो बहुत ही प्यारा लगेगा देखने में। इसके लिए आपको कोई भी साड़ी ले लें जो पुरानी रखी हो या फिर दुपट्टा ले लें, इस तरीके से आपको प्लेट्स बना करके जैसे जितना मैंने ऊपर से हिस्सा छोड़ा ना, यहाँ आपको रबड़ टक करनी है और फिर चारों तरफ़ आपको सिलेंडर पर इसे पहना देना है। ठीक है, पहना करके ऊपर फ्लावर की तरह निकल के आ जाएगा। बहुत ही प्यारा प्यारा सा हमारा बिल्कुल बन के तैयार हुआ पैकेट सा। ऊपर आप चाहे तो बिल्कुल इसे भी इसके फैलन को फैला देंगे। इस तरीके से देखो कितना बढ़िया लगेगा दिखने में भी। अब चाहे तो इसके ऊपर कोई फ्लावर पॉट रख देंगे ना तो और भी ज़्यादा प्यारा लगेगा जहाँ भी ये सिलेंडर रखा है। नेक्स्ट आइडिया है मेरा मिक्सी को लेके। मिक्सी की है ना एक परेशानी सबसे ज़्यादा हो जाती है हमारी मिक्सी में। कई बार अक्सर बहुत ज़्यादा चूहे हो जाएँ घर में, कहीं कहीं बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, परेशान करते हैं। तो उनमें से एक, क्योंकि हमारा वो सामान फैलाते हैं, सामान तोड़ते हैं, कुतरते हैं, बहुत ज़्यादा नुकसान करते हैं, तो उनमें से मिक्सी भी एक आती है। मिक्सी की वायर को कट कर जाते हैं अक्सर बीच में यहाँ पर चढ़ के, अगर यहाँ से भी कई बार दांतों से कुत कुतर जाते हैं, जिससे मिक्सी हमारी ख़राब हो जाती है अगर यहीं से। तो इस तरीके से आप है ना उसको कवर करके रखेंगे, जैसे कोई हैंडल ना हो, कोई टूटा हुआ कप हो या कोई इस तरीके की कटोरी हो, उससे आपको यहाँ के इस जो ये वाली जगह है ना, इसको आपको कवर करके रख देंगे तो चूहा नुकसान नहीं करेंगे, वरना धूल मिट्टी गंदगी भी बहुत ज़्यादा हो जाती है, जिससे जाम भी होने लगता है और कुतरने का भी डर रहता है, तो वो परेशानी बिल्कुल नहीं होगी। चाहे तो आप कटोरी रख दें या कुछ जिसका हैंडल टूट गया हो, जो एक्स्ट्रा पड़ा हो, कप भी रख सकते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं बहुत ही ज़बरदस्त सोल्यूशन आज हम तैयार करेंगे। ये है नेफ्थोलिन बॉल्स, कपूर की गोली भी जिन्हें बोलते हैं, फिनाइल की गोली भी जिनको बोलते हैं। बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है, दस पंद्रह रुपये का पैकेट आराम से मार्केट में मिल जाता है। तो आप ज़्यादा बनाना चाहें ज़्यादा बना के भी रख सकते हैं। मुझे एक बोतल बनाना जो कि काफ़ी टाइम चल जाएगा मेरा। मैं तीन नेफ्थोलिन बॉल्स लिए हैं, उनको कूट करके बारीक पाउडर तैयार हम कर लेंगे। अब एक बर्तन में मैंने चढ़ा दिया है पानी बॉयल होने के लिए तक तकरीबन एक डेढ़ गिलास। इस चीज़ का ध्यान रखें, जो बर्तन है ना हमारा, इसे खाने पीने की चीज़ों में इस्तेमाल ना करते हो, एक्स्ट्रा बर्तन हो, इसलिए मेरी जो बिल्कुल अलग मैंने डाल रखी है कढ़ाई, टूटी फूटी है ये, तो इसे इस्तेमाल नहीं करती हूँ आजकल में, तो इस वजह से मैंने ये बर, इसमें ये बर्तन चढ़ाया है। पानी रख दिया है, उसमें डाल दिए लौंग और डाल दिया है आधा चम्मच नमक खाने वाला, ठीक है। और बॉयल होने देना है, बस एक दो खदका आ जाए। इसके बाद जो मैंने पाउडर तैयार किया है ना कपूर का, नेफ्थोलिन बॉल्स का, उसको इसमें डाल देना है। बस ज़रा सा एक खदका आएगा हल्का सा, फिर आप गैस बंद कर दें। अगर आपके पास अलग से बर्तन नहीं है कि हम पानी उबालें, कैसे उबालें, तो आप खाली पानी, नमक और लौंग डाल के उबाल लें। पाउडर जो तैयार हुआ है इसे हम ट्रांसफ़र करेंगे जिस बोतल में, उसमें डायरेक्ट आप पाउडर डाल सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। सेक कर लेना अच्छे से, मिक्स हो जाएगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो अब मेरे पास ये एक्स्ट्रा था बर्तन, तो मैंने इसमें डाल दिया है कपूर की गोली, लौंग और नमक। तो इस तरीके से मेरा पानी हो गया तैयार। अब इसे इसमें ट्रांसफ़र कर लिया है बोतल में। अगर बर्तन नहीं हुआ आपके पास तो पानी, लौंग और नमक का पानी इसमें मिक्स कर दें, ऊपर से पाउडर डाल दें नेफ्थोलिन बॉल्स का, ठीक है। अब एक चीज़ और इसमें डालेंगे, हम डालेंगे इसमें, मैंने डाला है सेवलॉन, डेटॉल, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, एक डेढ़ ढक्कन डालना है। मैंने सेवलॉन है डेढ़ ढक्कन डाल दिया। फिर डालेंगे इसमें विनेगर, एक ढक्कन, ठीक है। दोनों तीनों चीज़ें हम डाल करके अच्छे से इसे कर लेंगे सेक। बहुत ही ज़बरदस्त मैजिकल वाटर हमारा तैयार हुआ है, जो कि हमारी सबसे बड़ी परेशानी होती है ना, उनको दूर करेगा। तो ये तैयार हो गया है हमारा। अब इसे अच्छे से सेक कर लेंगे। अब इसे इस्तेमाल कहाँ करना है, जैसे देखा होगा आपने किचन सिंक में खासकर बहुत ज़्यादा कीड़े मकोड़े कॉकरोच छिपकली रहती हैं, वहाँ पर बहुत ज़्यादा रहती हैं। वॉश बेसिन के आसपास है, घर के कोनों में हो, जहाँ सामान रखा हो वहाँ भी मक्खी मच्छर छिपकली बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, या बाहर पेड़ पौधों में हो जाती हैं, हमारे सिंक के नीचे हो जाती हैं, या एलमीरा वगैरह के नीचे हों जब बहुत ज़्यादा मक्खी मच्छर हों, या घर के अंदर पेड़ लगा रखे हैं, या पेड़ों में अक्सर देखा होगा छुप के बैठ जाते हैं, फिर रात को अटैक करते हैं जो मक्खी मच्छर होते हैं खासकर। तो मक्खी मच्छर कॉकरोच छिपकली से पूरी तरीके से निजात मिलेगी। इतना ज़बरदस्त जो मैजिकल वाटर है ये तैयार किया है इसे। तो आज की टिप्स ट्रिक्स मेरी यही थी। आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट में ज़रूर बताना कि मेरा वीडियो कैसा लगा।